नमस्कार, hi everyone, welcome back to my channel and I hope you all are doing fine. आज का जो वीडियो है आपको ऑलरेडी पता है, हम आज बनाने वाले हैं प्रिंसेस कट ब्लाउज़। उसकी कटिंग, स्टिचिंग, ड्राफ्टिंग सब कुछ उसमें है। इसके लिए मैंने वन मीटर Georgette का फैब्रिक लिया है, बाकी तो डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख ही देती हूँ। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe my channel, like करें, शेयर करें और ऐसे ही बने रहिए मेरे वीडियोज़ के साथ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
आज हम बनाएंगे ब्लाउज़ और ब्लाउज़ के लिए मैंने लिया है एक मीटर मेन फैब्रिक एंड दो मीटर अस्तर, क्योंकि ये ऑफ वाइट कलर है और अस्तर बहुत पतला हो जाता है, इसलिए मैंने टू मीटर lining लिया है। देखिए अब इस बार ना फोल्डिंग वाला साइड हम आपके साइड करेंगे एंड जो ओपन साइड है वो मेरी साइड करेंगे। क्यों? क्योंकि मुझे इसमें बैक Zip लगाना है। लेंथ है हमारी सिक्सटीन, हम लेंगे seventeen, sixteen plus one inch. Same to same आप इधर भी मार्क कर लीजिए। अब हम यहाँ पे शोल्डर के लिए एक स्ट्रेट लाइन मार्क करेंगे। अब जो हमारा शोल्डर है वो है सिक्सटीन, तो हाफ ऑफ शोल्डर एट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो है मुझे हाफ इंच का मार्जिन देना है, मुझे Zip लगाना है, इसलिए तो ये मैं एट पॉइंट फाइव लूँगी। एट पॉइंट फाइव पे निशान लगाइए। अब हम जो इसको शोल्डर डाउन करते हैं वो वन इंच पे करेंगे। अब आप इसको मिला दीजिए, ये देखिए इस तरीके से। अब इसके बाद हम आर्म होल के लिए एट इंच पे मार्क करेंगे। अब आप इसको ऐसे राउंड शेप में मिला दीजिए। अब इसके बाद यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट करेंगे। चेस्ट है हमारा, Upper chest है नाइन पॉइंट फाइव मतलब थर्टी एट। उधर की साइड हमने हाफ इंच मार्जिन लिया है तो टेन हो गया। टेन ही हम वेस्ट लाइन पे लगा लेंगे मार्क। अब देखिए मैं आर्म होल नाप लेती हूँ, ये देखिए एटीन आ रहा है, मतलब नाइन आ रहा है, नाइन का डबल एटीन। अब आप इसको कट कर लीजिए। अब इसको कट करने के बाद हमको इसमें नॉच लगाना है। हाफ इंच अपर को ले जाएंगे और एक डायगोनल लाइन मतलब मिड पे रख कर मार्क कर लेंगे। हमारा डार्ट फोर इंच का है। अब हम इसमें फ्रंट पार्ट कट करेंगे। देखिए हाफ इंच एक्स्ट्रा था तो उसे आप एक्स्ट्रा ही लीजिए और जो फोल्डिंग पार्ट है वो अब मेरी साइड है। अब आप ये एक अंदाजे से आप ऐसे करके रख लीजिए इसमें बैक का पार्ट। ये देखिए फाइव इंच आ रहा है, यहाँ पे फाइव इंच ही चाहिए होता है हर ब्लाउज़ में। अब यहाँ से हम जो है फ्रंट का प्रिंसेस कट वाला पार्ट वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। अब आप इसको मिला दीजिए। अब ये वाला जो पार्ट है ये हम लेंगे one twelfth of chest three point five plus half inch मतलब फोर। ये देखिए अब आप इस पॉइंट पे जो है देखिए शोल्डर आपका एट है, मतलब वो हाफ इंच तो चला गया। ये वाला जो पोर्शन है जो हम आगे की साइड पे डाउन करते हैं वो हम रखेंगे फोर्टीन मतलब हाफ सेवन। अब आप इसको मार्क करके और कट कर लीजिए।
अब हम इस पार्ट को इस तरीके से रखेंगे, जो रिमेनिंग फैब्रिक है उस साइड पे जो कम कपड़ा है वो हम ऊपर साइड और ज़्यादा कपड़ा जो है वो बॉटम साइड पे रखेंगे। अभी मैंने एक अंदाजे से लाइक ट्वेल्व इंच हमारा आ रहा है, वन फोर्थ वैसे ले लिया। ये देखिए, अब इसके बाद मेन काम ये करना है, हमको इसके ऊपर बैक पार्ट रखना है हाफ इंच एक्स्ट्रा इस साइड पे छोड़कर। अब उधर थोड़ा सा गैप आ रहा है तो उसको हम इक्वल कर देंगे। अब देखिए बॉटम से हमने वन इंच एक्स्ट्रा लिया था, ये वन इंच एक्स्ट्रा ले लिया हमने। यहाँ से आप मिला दीजिए बैक के आमूल के हिसाब से। अब ये ज, ये इस हिसाब से आपने एक लाइन ड्रॉ किया। अब यहाँ पे ऑलरेडी हमारा कम आता है ना फ्रंट का, क्योंकि हम डाउन करते हैं, वो मार्क कर लिया। अब इसके बाद हम 11.5 पे एक मार्क करेंगे और वहाँ से 1.5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। अब इसको हम कर्व में मार्क कर लेंगे और इसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। ये देखिए ये कट हो गया है। अब ये जो रिमेनिंग है, ये देखिए ऑलरेडी डबल है फैब्रिक, तो मैंने इसको स्ट्रेट कर लिया और मैं स्लीव्स में भी इसमें लाइनिंग लगाने वाली हूँ। तो मैंने हाफ ऑफ स्लीव्स का बॉटम लिया है 5.5 प्लस डेढ़ इंच एंड अब इसकी लेंथ 12 है, हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे तो ये हो जाएगा 13 inch. 13 inch same mark कर लीजिए। अब ये वन फोर्थ ऑफ चेस्ट हम रखते हैं इसको एंड then यहाँ से हम फोर इंच पे मार्क कर लेंगे और इसको मिला देंगे। स्लीव्स की कटिंग मैं आपको बहुत सारे वीडियोस में बता चुकी हूँ। अब देखिए इसको खोलेंगे एंड then हम इसका मिड पॉइंट लेंगे 5.5। अब यहाँ से हम वन इंच अंदर के साइड स्लीव्स को डाउन कर देंगे और इसको फिर कट कर लेंगे। अब इसमें से हम पट्टी निकाल लेंगे ब्लाउज़ को बॉटम से फिनिश करने के लिए दो दो इंच की। एंड जो रिमेनिंग फैब्रिक है हम उससे डायगोनल उरेव पट्टी निकाल लेंगे। पाइपिंग तो नहीं, हम इसमें पट्टी लगाएंगे बट उसके लिए उरेव निकालेंगे। ये देखिए अब हम मेन फैब्रिक को कट करेंगे। मेन फैब्रिक को कट करने के लिए जो फोल्डिंग साइड है वो आपके साइड है और जो ओपन पार्ट है वो मेरे साइड है। अब हम इसको बैक पार्ट को इस तरीके से रख लेंगे एंड then इसको कट कर लेंगे। हमेशा कोई भी आप अस्तर वाला सूट हो गया, ब्लाउज़ हो गया, कुछ भी कट करते हैं तो पॉइंट फाइव इंच एक्स्ट्रा रखते हैं। अब इस साइड से हम फ्रंट पार्ट निकाल लेंगे, फ्रंट का centre part extra point five inch से। अब हम नेक कट करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव broadness और फोर इंच लंबाई। अब इसको कर्व में मिला के इसका नेक कट कर लेंगे, ये पैक नेक है। अब हम इसकी स्लीव्स को कट करेंगे। ये मैंने इस तरीके से रख लिया एंड स्लीव्स आप कट कर लीजिए पॉइंट फाइव इंच के मार्जिन से। अब इतना फैब्रिक है, थोड़ा सा ये कम पड़ रहा है, कोई बात नहीं, हम उसमें जॉइंट लगा लेंगे और यहाँ से हम साइड का प्रिंसेस कट निकाल लेंगे।
ये एक्स्ट्रा जॉइन के लिए। अब हम ब्लाउज़ को स्टिच करेंगे। सबसे पहले स्टिचिंग के लिए हम एक अस्तर लेंगे, उसके ऊपर सीधा मेन फैब्रिक रखेंगे, उसके ऊपर एक और अस्तर रख देंगे। अब आप इसको ऐसे करके स्टिच कर लीजिए हाफ इंच के मार्जिन से जो हमने पहले ऑलरेडी रखा था। अब इसको ऐसे कट करके इसमें टॉप सीम लगा लेंगे। ये देखिए, अब इसमें हम डार्ट लगा लेंगे जो हमने मार्क किया है ऑलरेडी। अब हम इसको कच्चा करेंगे,
कंप्लीट कच्चा कर लेंगे। इससे ये होगा कि जो उसमें कोई भी एक रिंकल नहीं आएगा, प्रॉपर अच्छे से अस्तर और मेन फैब्रिक अटैच हो जाएगा। अब इसका जो फैब्रिक है एक्स्ट्रा वो हम सब कट कर देंगे क्योंकि हमने मेन लाइनिंग जो है अस्तर वो अच्छे से कट कर चुके हैं। सेम टू सेम हम दूसरा पार्ट भी कर लेंगे। अब हम इसमें ज़िप लगाएंगे। ज़िप लगाने के लिए मैं ज़िप को उल्टा ऐसे रख लूँगी एंड जो इसकी मार्जिन है लाइक हाफ इंच उसी से मैं पूरा स्टिच कर दूँगी। अब इस स्टिचिंग को जो है वो पूरा कंप्लीट ऊपर तक शोल्डर तक लेके जाना है इस टाइप से। अब हम जो दूसरा पार्ट है वो भी सेम टू सेम इस वाले पार्ट में अटैच कर देंगे हाफ इंच की मार्जिन से। ये भी हम ऊपर शोल्डर तक ही लेकर जाएंगे ऐसे। अब देखिए Zip रेडी है, बट ये जो ऊपर इतना सारा हमारा ओपन है इसको क्लोज़ करने के लिए हम इसमें टू इंच का फैब्रिक लगा देंगे। उसके लिए हम ये जो पट्टी है इसमें से 3.5 इंच का फैब्रिक कट कर लेंगे और इसको ऐसे करके डबल फोल्ड कर देंगे। बस हमको एक सपोर्ट चाहिए कि हमारी जो Zip है वो प्रॉपर अच्छे से फिट हो जाए। अब देखिए मैं इसके अंदर इसको मशीन के अंदर रखूँगी एंड then इस पट्टी को Zip के ऊपर से ले जाके इस तरीके से रखूँगी एंड then इसको यहाँ पे अच्छे से सिलाई लगा लेंगे हम। इस स्टिचिंग को हम दो बार लगा लेंगे ऐसे। एंड अब हम इसको ऐसे स्ट्रेट में स्टिच कर देंगे जो बॉटम पे हमने फैब्रिक रखा है उसके साथ ऐसे करके। अब इसको वापस से इस वाला पार्ट को भी स्टिच कर देंगे। ये देखिए ये पैक हो गया और ये इतना स्लिट तो हमें खोलना पड़ेगा क्योंकि फ्रंट पैक नेक है। अब हम प्रिंसेस कट का जो फ्रंट का सेंटर पार्ट है वो हम स्टिच करेंगे, वो भी हम सबसे पहले कच्चा कर लेंगे। उसके लिए सबसे पहले हम जो इसका सेंटर है उससे एक बखिया सिलाई लगा लेंगे। उससे ये होगा कि है ना आपका फैब्रिक इधर उधर नहीं होगा, बिल्कुल अपनी पोजीशन पे ही रहेगा।
ये देखिए इस टाइप से। अब आप इसको अच्छे से स्टिच कर लीजिए लाइनिंग और मेन फैब्रिक को इस टाइप से। ये कोई भी अस्तर वाला सूट बनाए, ब्लाउज़ बनाए, सबकी यही प्रोसेस रहती है, सेम प्रोसेस से ही हम वर्क करते हैं। ये हमारा डन हो गया। अब हम इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक भी कट कर लेंगे जैसे हमने बाकी बैक साइड का किया था। अब ये हमारा प्रिंसेस कट का साइड पार्ट है। इसमें जो हमारा फैब्रिक कम हो रहा था हम सबसे पहले उसको स्टिच करेंगे। सबसे पहले हम इसको वर्टिकल में स्टिच कर लेंगे इस पीस को, एंड then हम इसको हॉरिजॉन्टल में ऐसे करके स्टिच कर लेंगे। ये देखिए ये स्टिच हो गया। ये वैसे भी मार्जिन में चला जाना है, जो हमारी फिटिंग का मार्जिन है उसमें चला जाएगा। अब हम इसको भी इसके साथ अटैच कर लेंगे। ऐसे हमने अटैच किया और अगेन उसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो भी कट कर लिया। अब हम इसको स्टिच करेंगे। स्टिच करने के लिए हमने इसके सेंटर पार्ट में साइड पार्ट को रखा और एकदम नॉर्मल हैंड से हमको ये स्टिचिंग करना है, बिल्कुल भी इसको खींचना नहीं है, बिल्कुल भी इसको लूज़ नहीं छोड़ना है। नॉर्मल हैंड से हम इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए सेम टू सेम जो है हम दूसरे साइड वाला पार्ट भी कर देंगे। ये हमारा रेडी है। अब हम इसमें बैक पार्ट का जो आ, ये आर्म होल है वो हमारा परफेक्ट है, तो आगे का जो आर्म होल है वो देखिए आप थोड़ा सा छोटा आ रहा है, तो हम इसके बराबर उसमें मार्क कर लेंगे एंड उसको कट कर लेंगे। इस टाइप से आप इसको कट कर लीजिए। तो अब ये जो बैक और फ्रंट का आर्म होल है इक्वल हो गया। अब हम इसमें नेक कट करेंगे। नेक का जो broadness हमने रखा था वो 3.5 रखा था एंड अब इसकी जो लेंथ है बैक नेक की वो डेढ़ इंच रखेंगे, 1.5। अब आप इसको कट कर लीजिए। अब हम इसके शोल्डर्स को ज्वाइन कर लेंगे। आप ये प्रोसेस देखने के लिए मेरे कुर्ता वाला वीडियो भी देख सकते हैं, ए लाइन थ्री कली वाले कुर्ते का वीडियो भी देख सकते हैं, वो भी सेम प्रोसेस है। अब हम क्या करेंगे, अब हमने जो एक उरेब पट्टियाँ कट की थी ये वाली, इसको हम स्टिच कर लेंगे एंड इसको अब हम नेक में स्टिच कर लेंगे डबल करके, ये इस टाइप से नॉर्मल हैंड से। इसमें भी हमको कोई भी मतलब बिल्कुल भी इसको स्टिच मतलब स्ट्रेच नहीं करना है। ये देखिए इस टाइप से थोड़ी सी प्लीट दे दीजिएगा। अब हम इसमें टॉप सीम लगा लेंगे, जैसे हम हर कपड़े में टॉप सीम लगाते हैं।
अब हम लूप बनाएंगे। लूप के लिए मैंने इसे अंदाजे से एक कपड़ा कट कर लिया, उसको ऐसे डबल टू डबल फोल्ड कर लिया। ये अब इसको ऐसे लूप के शेप में मैं एक स्टिच कर लूँगी इस टाइप से। एंड अब इसको मैंने ये इस टाइप से इसमें रख लिया एंड स्टिच कर देंगे। अब हम जो नेक की पट्टी है उसको फिनिश कर रहे हैं, तो आप 0.25 इंच की मार्जिन से इसमें स्टिचिंग कर दीजिए ऐसे। अभी हमारा नेक कंप्लीट है, हम इसमें बटन लगा लेंगे। ये इस टाइप से ये बैक नेक, ये Front neck हो जाएगा। अब हम इसमें स्टिचिंग करेंगे फिटिंग वाली। तो फिटिंग वाली स्टिचिंग करने के लिए सबसे पहले हम इसको सीधे पे सीधा रख के ही ऐसे करके वो कर देंगे, स्टिच कर देंगे बोथ साइड से। तो ये जो साइड वाला मार्जिन है वो फिनिश हो जाएगा। अब हम हमको इसकी जो वेस्ट लाइन है वो फिनिश करना, उसके लिए जो हमने ये पट्टियाँ कट की थी ये पट्टियों को हम जोड़ लेंगे एंड अब इसको हम स्टिच करेंगे। जैसे हमने नेक की पट्टी किया है सेम टू सेम हम इसमें करेंगे। ये देखिए इस टाइप से। अब हम इसमें टॉप सीम लगा लेंगे जैसे हम लगाते हैं। वैसे भी मैं ऑलरेडी एक ब्लाउज़ का वीडियो बना चुकी हूँ, आप वो भी देख सकते हैं। अब देखिए इसको फोल्ड किया, बट अब देखिए अगर हम यहाँ से एकदम स्ट्रेट रख लेंगे तो ये Zip लगाने में प्रॉब्लम आएगी, तो मैं उसको हल्का सा ऐसे डायगोनल कर लूँगी एंड then इसको हम बकिया सिलाई कर लेंगे, फिर हम इसमें बाद में हेमिंग कर लेंगे। ये देखिए ये रेडी है बॉटम। अब हम इसमें फिटिंग लगाएंगे। फिटिंग लगाने के लिए 9.5 से हम लगाएंगे Upper chest के हिसाब से। ये हुआ। और जो हमारी Waist है वो हमारी 32 है, तो हम उसमें 8 इंच पे मार्क कर लेंगे एंड एकदम स्ट्रेट स्टिचिंग लगा देंगे, क्योंकि हम जो Mid chest है 42 उसका तो मार्जिन ऑलरेडी प्रिंसेस कट में ले चुके हैं यहाँ पे। अब दूसरे साइड पे हम सेम टू सेम मार्क करके स्टिच कर लेंगे। अब हम इसकी स्लीव्स फिनिश करेंगे। स्लीव्स फिनिश करने के लिए हम एक पार्ट ले लेंगे मेन फैब्रिक का और अस्तर का। अब मेरे को इसमें ना थोड़ा सा डिज़ाइनर स्लीव्स बनाना है, तो मैंने ये जो गोटे के फूल साड़ी में यूज़ किए थे उन्हीं को हाफ कट कर लिया एंड उसको ऐसे करके इसके साथ स्टिच कर दिया, थोड़ा सा गैप छोड़ के, क्योंकि इस साइड से 1 इंच गैप छोड़ दिया वो हमारा मार्जिन में चला जाएगा। अगर हम वहाँ भी लगा देंगे तो थोड़ा सा गोटे के फूल हमको चुभ सकते हैं। तो ये इस टाइप से 3 गोटे के फूल से मेरे को 6 हाफ कंगूरे मिल गए हैं ये।
अब मैं इसको इक्वल कट कर दूंगी। इसके बाद हम इसको पट्टी से फिनिश करेंगे। ये ऐसे करके पट्टी लिया हमने, जैसे हम बॉर्डर फिनिश करते हैं ना वैसे। अब हमने इसको ऐसे करके स्टिच कर दिया टॉप सीम से, एकदम फिनिश इस टाइप से। अब हमारा ये फिनिश हो गया। अब हम इसको ऐसे करके फोल्ड करके इसमें भी बखिया सिलाई लगा लेंगे और बाद में हम इसमें हेमिंग करने वाले हैं। ये देखिए कितना फिनिश हो गया है और अच्छे से ये गोटे के फूल लग गए हैं इसमें। ये स्टिचिंग एक हमने एक्स्ट्रा लगा ली। अब हम इस स्लीव्स को इसके साथ अटैच कर लेंगे अस्तर के साथ। ये देखिए एक्स्ट्रा मार्जिन आप इसका कट कर दीजिए। उसके बाद हम इसमें पहले तो सीधे पे सिलाई लगाएंगे क्योंकि हमारा बैक साइड ये इस तरीके से फिनिश हो जाए। बॉटम हमारा 5.5 रहेगा, मतलब 11 बॉटम है स्लीव्स का। एंड वही हमारा जो आर्म होल है वो हम 19 रखेंगे। ये आर्म होल वाली प्रोसेस मैं आपको बहुत सारे वीडियोस में बता चुकी हूँ। आई बटन में मैं ब्लाउज़ वाला वीडियो और एक कुर्ते वाला वीडियो भी रख रही हूँ, आप वो भी प्लीज़ देखिएगा। अब हम स्लीव्स को इसके साथ अटैच कर लेंगे, जैसे हम सारी सूट की या ब्लाउज़ की किसी की भी स्लीव्स को अटैच करते हैं, सेम टू सेम प्रोसेस से हम इसकी स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। आप इसमें उसके बाद इंटरलॉक कर लीजिए, नहीं अवेलेबल है तो ऐसे ही आप डबल स्टिचिंग लगा लीजिए इसके साथ। चलिए ब्लाउज़ रेडी हो गया है। ये सेम टू सेम हम दूसरी स्लीव्स भी लगा लेंगे इस टाइप से। अब ये ब्लाउज़ इज़ रेडी, आप ऑलरेडी देख चुके हैं, लेकिन अब प्रॉपर आप ब्लाउज़ की फिट देखिए। इसमें ये फ्रंट पार्ट है ब्लाउज़ का एंड ये बैक पार्ट है। इस टाइप से आप अपने भी ब्लाउज़ बना सकते हैं। सेम प्रोसेस रहेगी हर साइज़ के ब्लाउज़ के लिए। So thank you for watching.